जय हिंद दोस्तों, मेरे प्यारे बच्चों। कहते हैं ना, जब रास्ता लंबा हो तो उसको छोटे छोटे पार्ट में डिवाइड कर लेना चाहिए। नीट के महासंग्राम में मेरे प्यारे बच्चों 212 दिन का टाइम बचा है और इसीलिए बच्चों ये टेस्ट सीरीज हुई कि थोड़े थोड़े चैप्टर आप बिल्कुल परमानेंट करते जाएं। मुझे पूरी उम्मीद है कि आईपीएल बायो का जो पेपर था उसका आपने भरपूर फायदा उठाया होगा, पेपर भी देखा होगा और ऐसा हो नहीं सकता कि उस पेपर से आपको 30 सवाल न मिले। और इसी टॉपिक का फिर एक पीवाईक्यू का भी पेपर कराएंगे, पीवाईक्यू मॉडिफाई करके, cell gland disease data example कैसा रहेगा वीडियो कमेंट सेक्शन में जरूर करिएगा और आईपीएल कैसा रहा ये भी जरूर बताइएगा। बहुत जल्दी आप सब बच्चों को प्राइज देने वाले हैं जिन्होंने ग्रुप टॉप किया और 700 प्लस स्कोर किया। मेरे प्यारे बच्चों, अब अगला पड़ाव हमारा all India topic test series T zero eight, इसका टेस्ट का पूरा रिवीजन शेड्यूल आपको बच्चों बताने जा रहे हैं। मेरे प्यारे बच्चों, टेस्ट की डेट है 8 अक्टूबर 2023 संडे, टाइम बच्चों है 2 से 5 और टेस्ट के बेटा टॉपिक है work power energy wave 1, reaction mechanism of organic compound, chemical equilibrium, biology बेटा molecular basis of inheritance and evolution. अब बच्चों इसका रिवीजन शेड्यूल क्या है, आज कुछ घंटे बाद परवेश सर, आपको पता है बहुत ही एक्सपीरियंस टीचर हैं, ये आपको कराएंगे NCERT line by line. Komal ma'am PYQ के साथ आएंगे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में, that is reaction mechanism, very energetic teacher. और स्वप्निल सर के पूछने की कला का अंदाज ही कुछ और है। और फिर NCERT line by line and PYQ बहुत आराम से ठहराव के साथ आपको कराएंगे केमिकल इक्विलिब्रियम का, ये कराएंगे विजय सर। सेशन का पूरा आनंद उठाइएगा। आ, इसके बाद oxygen of new light Ashutosh sir पिछले 25 साल से हमारे साथ, ये NCERT line by line Mani Mishra sir कराएंगे progressive wave, speed of mechanical wave. NCERT line by line Pankaj sir कराएंगे वर्क पावर एनर्जी, आपको आनंद आ जाएगा। अंकित सर अच्छा कराएंगे आपको progressive wave, speed of mechanical wave, NCERT exemplar के क्वेश्चन, पीवाईक्यू कराएंगे सीपी सर, फिर NCERT exemplar Anish sir work power energy. तो आपने देखा लाइन बाय लाइन भी कवर हो रहा है, पीवाईक्यू भी कवर हो रहा है और साथ में मेरे प्यारे प्यारे बच्चों का एग्जाम्पलर भी कंप्लीट हो रहा है। बायोलॉजी में बच्चों ये हम पूछे आप बताओ मनीष सर कराएंगे 8 बजे से, ये होगा 8 अक्टूबर को, और इसके पहले वाला ये आपका 7 अक्टूबर को आपका फिजिक्स है और आज ये 6 अक्टूबर को आपका केमिस्ट्री है। आप सबके कमेंट थे कि सर थोड़ा जल्दी कराया करिए तो हम लोगों को रिवीजन का टाइम मिल जाएगा। 8 अक्टूबर को मॉर्निंग से अब ये सेशन होगा, हम पूछे आप बताओ मनीष सर का, फिर पीवाईक्यू होगा शैलेंद्र सर का मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस, हम पूछे आप बताओ हरिओम सर का होगा इवोल्यूशन, और फिर पीवाईक्यू होगा एलिस सर का। मेरे प्यारे बच्चों, ये चैनल उन सारे प्यारे बच्चों के लिए जो सेलेक्ट होना चाहते हैं, ठीक है ना, इसलिए टेस्ट के पहले तैयार होके आया करिए, एक बार रिवीजन इसके साथ करिए और फिर पेपर में देखिए क्या गलती हो रही है, फिर उसकी मिस्टेक बुक बनाइए। बच्चों पेपर डिस्कशन न्यू लाइट प्रयास पर होगा। बायो में आपको पेपर डिस्कस करेंगे शैलेंद्र सर और मनीष सर।
साढ़े पांच बजे से केमिस्ट्री बेटा डिस्कस करेंगे संजीव सर, कोमल मैम। और आपको पता है ये सारे बहुत एक्सपीरियंस टीचर है, संजीव सर को भी कई साल हो गया है। और इसके बाद कैफे सर और वसीम सर दोनों बहुत अच्छे टीचर है क्वेश्चन कराने के मामले में। ये नौ बजे से आपको फिजिक्स का डिस्कशन कराएंगे। मेरे प्यारे बच्चों, प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन हमारे चैनल पे होगा और, अ, rapid fire, new light NEET, paper discussion, newlight प्रयास और प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन हमारे चैनल पे होगा। मेरे प्यारे बच्चों, अब अपने चैनल पे एक काम और आपके लिए कर रहे हैं कि जैसे कोकोनट हो गया, मेज हो गया, ये बायोलॉजी विद नेचर कराएंगे, जिसमें हम उस प्लांट को लेंगे और उसके बारे में आपको सब कुछ बताएंगे, फिर किताब से पढ़िएगा, आपको पूरा याद हो जाएगा। मेरे प्यारे बच्चों, एक चीज याद रख लेना, आए बाएं साएं कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है, सिर्फ एनसीईआरटी पे फोकस करिए। और इस एनसीईआरटी में भी कुछ इंपॉर्टेंट बता दे, बता के देंगे। कुछ बच्चों का कमेंट था कि sir hot spot physics chemistry bio तीनों में डिस्कस करिए, उसका वीडियो बनाने जा रहे हैं, टाइम फिक्स कर देंगे, लगातार क्लास होगी और वो हार्ट स्पॉट पेज को रख लीजिएगा, आपको सेवेंटी टू एटी परसेंट सवाल नीट में मिलेंगे। आप में से बहुत सारे बच्चों का कमेंट था कि सर अगर कोई करेक्शन हो टेलीग्राम पे डाल दीजिए। बिल्कुल बेटा, अगर कोई करेक्शन होगा तो टेलीग्राम पे डाल देंगे, आप बिल्कुल चिंता मत करिए, आप जो कहेंगे सब करेंगे, टाइम जरूर लगेगा लेकिन धीरे धीरे वो चीजें होती जाएंगी। आप सबको बच्चों पता है कि इतना पेपर कराना, पेपर डिस्कस कराना एक बहुत टफ काम होता है, लेकिन बिना रुके बिना थके आपने देखा कोविड से लेके आज तक ये काम टीम newlight कर रही है और उसका रिजल्ट है कि हजारों हजारों बच्चे अपने को साकार कर रहे हैं और मेडिकल कॉलेज में पहुंच रहे हैं। कमी हम में भी हो सकती है, कमी आप में भी हो सकती है, कमी सिस्टम में भी हो सकती है। बात यह नहीं है कि कमी है, बात यह है कि अपनी कमी को एक्सेप्ट किया जाए और उसको सुधारने की कोशिश की जाए। हम अपनी तरफ से बच्चों प्रॉमिस करते हैं कि आपका एक एक कमेंट मेरे लिए बहुत बड़ी चीज होती है, आपका एक एक कमेंट मेरे दिल को छूता है। टाइम लगेगा, पूरा करेंगे, बहुत सारी कमी हम लोगों के साथ है लेकिन उसको हम लोग पूरा करेंगे, चिंता मत करिए। लेकिन एक बात याद रखिएगा, पढ़ना आपको है, पेपर आपको देना है, सेलेक्ट भी आपको होना है। हमें सिर्फ गाइड करना है, हमें आपके शेड्यूल को थोड़े-थोड़े पार्ट में डिवाइड करके इस तरह के टेस्ट कराने हैं ताकि नीट आने से पहले आपकी पूरी तैयारी हो जाए। कैसा लग रहा बच्चों टीम newlight का प्रयास, जरूर बताइएगा। बहुत अच्छा लगता है आपका कमेंट देख के, और जब उसमें कुछ काम कर पाते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। एक बात याद रखिएगा, जो हमने सेल ग्लैंड डिजीज डेटा का पेपर कराया उससे आपको तीस सवाल मिलेंगे। ये राउंड वन था, राउंड टू एक बार और पीवाईक्यू को मॉडिफाई करा के इस टॉपिक के पेपर कराएंगे। कैसा रहेगा जरूर वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। हार्ट स्पॉट तीनों सीरीज फिजिक्स केमिस्ट्री बायो की बहुत जल्दी शुरू होने जा रही है। अब पूरे हार्ट स्पॉट सीरीज को लेकर रखिएगा और नीट के पेपर में सेवेंटी टू एटी परसेंट क्वेश्चन जरूर मिला लीजिएगा। थैंक यू सो मच मेरे प्यारे बच्चों। तो नीट के महासंग्राम में जो दो सौ बारह दिन है, मुझे तो बहुत जोश बहुत उत्साह है कि हम लोग इस बार का भी पूरा मिशन पूरा करेंगे।
तुम सारे प्यारे बच्चे साथ दोगे कि नहीं कमेंट करके बताओ। जान लो, जान लगा दोगे कि नहीं कमेंट करके बताओ। एनसीईआरटी को पी जाओगे कि नहीं कमेंट करके बताओ। यार बहुत आसान है यार, पेपर तो इसी एनसीईआरटी से ही आना है ना। आंख है तुम्हारे पास, दिमाग है, पढ़ डालो, क्या करना है। और दाएं बाएं के चक्कर में मत पड़ो। एक बार सेलेक्ट हो जाओगे ना तो सब लोग तुम्हारे पीछे पीछे आएंगे, सब लोग पूछेंगे। अभी थोड़ा टाइम खराब है, चिंता मत करो, जुट जाओ। आज के बाद नीट तक तुम्हारे एक एक मिनट एक एक सेकंड में केवल एनसीईआरटी का हक होना चाहिए और किसी का नहीं होना चाहिए। और कोई भी डिस्टर्बेंस आपको डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए। अपना मंजिल देखो और याद करो 5 मई का दिन। और जब 5 मई को हम लोग पेपर डिस्कस करेंगे तो आपको बताएंगे बाबू लोग कि कौन सा पेपर, कौन सा क्वेश्चन किस पेपर से आया है। क्या बात करते हो यार, 40 साल से ही काम कर रहे हैं, सिलेक्शन नहीं होगा। दूर करो सारे निगेटिव थॉट, होगा। टेस्ट दो अच्छे से, एनालाइज करो, और टेस्ट में कितने भी नंबर आए उससे जरा भी परेशान मत होना। अरे बबुआ लोग, जब टेस्ट के बाद पूरा पेपर सॉल्व कर लोगे तो 720 सभी के आ गए ना। अभी 2 सवारे, 3 सवारे, 4 सवारे, कोई मैटर नहीं करता, पार्टिसिपेट करना मैटर करता है, ठीक। तो टेस्ट दो, ये मत करना कि पता चला तैयार नहीं तो टेस्ट नहीं दे रहे हैं, राइट। और हर तरीके से एक्सपेरिमेंट कर लो, किसी पेपर में पहले फिजिक्स अटेम्प्ट करो, किसी में पहले केमिस्ट्री करो, फिर बायो करो, देखो तुम्हारी इफिशियंसी कैसे बढ़ती है। एक चीज और बता रहे हैं बच्चों, अक्सर बच्चे बोलते हैं हर साल कि सर पहले मेरे दिमाग में आया, फिर हमने पढ़ लिया ज्यादा, फिर क्वेश्चन गलत हो गया। तो इसको भी जरा सा ट्राई करो कि पहली बार जब दिमाग में आया तो वही आंसर लगाओ, है ना। इसको हर तरह से ट्राई करो। ये तो बेटा सब आपका वार्म अप मैच है। फाइनल मैच कब है? 5 तारीख को। और आपने देखा इस टेस्ट सीरीज से ऐसे बच्चे सेलेक्ट हुए जिनके 41 नंबर थे, फिर 611 है। ऐसे लोग सेलेक्ट हुए जिनकी उम्र 45 साल थी। ऐसे बच्चे सेलेक्ट हुए जिनका अटेम्प्ट 8 9 10 था। कहते हैं ना किसी को देखना तो पहले उसका इतिहास देखो, तो newlight का इतिहास कैसा रहा उसको देखो। हम नहीं पढ़ाएंगे, हम आपसे पढ़वाएंगे, आपसे काम कराएंगे, क्योंकि सिलेक्शन भी बबुआ आप लोगों का होना है और डॉक्टर भी आपको बनना है। उम्मीद करते हैं बाबू लोग आप इस सेशन को अटेंड करोगे, इसका भरपूर फायदा उठाओगे। Thank you so much, all the best मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, थैंक यू सो मच।